इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, दुनिया को भारत की इन हरकतों का नोटिस ले लेना चाहिए।
डर गया।
आप जो कर रहे हैं वो प्रोपेगेंडा कहते हैं।
जी क्या कह रहे
आप जो कर रही हैं इसको प्रोपेगेंडा कहते हैं।
हैं?
मीडिया का काम सच दिखाना है, सच बताना है।
हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं।
बिल्कुल आप कर रही हैं।
नीरज, आप तो मेरे ख्याल से बड़े भरे।
दो लोगों के झगड़े,
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
हीरा मंडी से भागी हुई अनपढ़ जाहिल औरत फिजा खलीफा हिंदुस्तानियों के अंदर फंस जाती ना, तब इसकी बोलती बंद हो जाती है, इसके चेहरे से हवाइयाँ उड़ने लग जाती है, इसका चेहरा देखने के काबिल हो जाता है। ऐसा ही आज हुआ है कि आज जो हमारे इंडियन पैनलिस्टों को इसने अपने शो में बुलाया तो इन भारतीयों ने इतने अच्छे और सुंदर जवाब दिए ना, देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। तो इस वीडियो में आपका भाई बीच में कहीं नहीं आ रहा, आप वीडियो का मज़ा लीजिए, आपका भाई मिलेगा आखिरी में।
इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, दुनिया को भारत की इन हरकतों का नोटिस ले लेना चाहिए। अच्छा, मकबूजा कश्मीर में भी इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जी है और जो काबिज़ भारतीय फोर्सेज उनकी जानिब से कश्मीरियों की शहादतों का सिलसिला आप देख रहे हैं कि रुक नहीं रहा, जारी है। अच्छा, मकबूजा कश्मीर में भारत यक तरफा इकदामात खित्ते के अमन के लिए ख़तरे का बाइस भी हैं और ख़ुद भारत में अक़लियती बिरादरी महफूज नहीं है। और ये है मोदी का शाइनिंग इंडिया। अच्छा, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत का जो बेबुनियाद प्रोपेगेंडा है वो सिर्फ उनकी मायूसी और उनके जो अंदरूनी तज़ादात हैं उससे तवज्जो हटाने की कोशिश को ज़ाहिर करता है। भारतीय जासूस जो कुलभूषण है उसको भी अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि कुलभूषण को वकील फराहम करने से मुतालिक भारत को एक और मोहलत दे रहे हैं। और अटॉर्नी जनरल ने अदालत को ये बताया कि भारत ने पाकिस्तानी अदालतों के सामने पेश होने से इनकार कर दिया है। भारत का मौक़िफ़ इस पर यह है कि जी वो वियना कन्वेंशन के तहत एक खुद मुख्तार रियासत है, मगर अटॉर्नी जनरल के मुताबिक भारत ने अपने 8 कैदियों की रिहाई के लिए इसी अदालत से रुजू किया था। इसमें सबसे पहले आपसे सवाल करना चाहूँगी, आपके वज़ीर आज़म मोदी जी कहते हैं कि भारत में जमहूरियत कायम है, जमहूरियत कहते किसे हैं, किसे हैं?
ये हिंदुस्तान का प्यार है जो आपको सलाम किया जाए। आपने बड़ा सीधा सा आरोप लगा दिया हिंदुओं पर या किसी भी कौम पर। आरोप लगाना बहुत आसान, लेकिन आरोप की सच्चाई बताना, मैं वही बता रहा हूं आपको, आरोप की सच्चाई में जाइए।
क्यों ऐसा नहीं हुआ क्या? मैंने इंतहा पसंद हिंदुओं बोला, तमाम हिंदू नहीं बोला, और ये वाकया हुआ वहां पर।
दो,
आप कहते हैं वाकया नहीं हुआ नीरज?
मैं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। दो लोगों के झगड़े को आप नहीं, बिल्कुल नहीं।
अच्छा, ये हुआ ही नहीं।
दो लोगों के झगड़े को अभी आपने असम का जिक्र किया कि मुसलमानों पर हमला किया।
अच्छा चलें
असम में मुसलमानों पर हमला नहीं किया, असम और मिजोरम का झगड़ा था, उसको लेकर के दो स्टेट के झगड़े को आपने हिंदू मुसलमान का रंग दे दिया। बताइए ये कैसा, ये मीडिया नहीं हो सकती ना। मीडिया का काम है सच को दिखाना, सच को सामने लाना। मीडिया का काम प्रोपेगेंडा फैलाना नहीं है। आप जो कर रहे हैं वो प्रोपेगेंडा कहते हैं, आप जो कर रही हैं इसको प्रोपेगेंडा कहते हैं।
जी, क्या कह रहे हैं?
मीडिया का काम सच दिखाना है, सच बताना है।
हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं।
बिल्कुल आप कर रही हैं।
नीरज, आप तो मेरे ख्याल से बड़े भरे बैठे हैं और आपने पूरा गुस्सा निकाल दिया है।
दो लोगों के झगड़े, नहीं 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 नहीं, ऐसा
कमर, मैं आपकी तरफ आना चाहती हूँ।
कि प्रोपेगेंडा ये होता है कि शाहरुख खान के बेटे के पास, क्योंकि शाहरुख खान मुसलमान है, उसके बेटे के पास अगर थोड़ी सी वो एक ऐसी जगह में पाया गया जहां पे मंशियात थी, तो उसके ऊपर सारा भारतीय मीडिया खड़ा हो गया। जबकि पिछले ही हफ्ते नरेंद्र मोदी जी के शहर गुजरात में 2 अरब डॉलर की ड्रग्स पकड़ी गई हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये भारतीय मीडिया की खबरें हैं। तो मोदी साहब के शहर से 2 अरब डॉलर की ड्रग्स पकड़ी जाएं तो कोई खबर नहीं है, लेकिन शाहरुख खान क्योंकि मुसलमान एक्टर है, उसका बेटा आर्यन मुसलमान है, तो मुसलमानों को ये ड्रग्स और ड्रग सप्लायर और ये साबित करना चाहते हैं। तो ये तो डॉक्टर साहबा प्रोपेगेंडा इसको कहते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। यही वजह है कि वो आज दर बदर धक्के खा रहे हैं, पूरा मीडिया खड़ा हो गया है। एक मासूम बच्चा जिसकी थोड़ी सी अभी उम्र है, जिसको जो किसी गलत कंपनी में अगर बैठ गया, जो कि उसको नहीं बैठना चाहिए था, लेकिन ये सारे के सारे मुसलमान होने की वजह से उनके खिलाफ हैं।
जी
ये प्रोपेगेंडा नहीं है डॉक्टर साहबा, ये एक ऑर्गेनाइज्ड कैंपेन है मुसलमानों के खिलाफ।
बिल्कुल। तो सुनील, ये शाहरुख खान का बेटा, क्योंकि शाहरुख खान मुसलमान है, इसलिए उनको टारगेट किया गया।
फिजा, मैं आपके सवाल का जवाब क्या दूं, मुझे समझ नहीं आ रही कि मुस्लिम भाईचारा जिसको भारत सरकार ने, जिन हमारी जो बहनें हैं मुस्लिम भाईचारे के बीच जो आती हैं, उनके लिए इतना अच्छा काम किया, ट्रिपल तलाक को लेकर उन्होंने एक अच्छे कानून बनाया, और आप कह रहे हैं कि खान है या ऐसा है या बस वैसा है। हमारी जो भारत सरकार है और उसमें जो कई मंत्रिमंडल में लोग बैठे हैं उसमें भी कितने ही खान होंगे, मुस्लिम भाईचारे के लोग होंगे। तो ये मीडिया की गोदी मीडिया आपने कहा भारतीय मीडिया को, मैं आपकी बड़ी आराम से बातें सुनता हूँ, आपके साथ जब भी प्रोग्राम में आता हूँ, लेकिन बिल्कुल ये निराधार और पाकिस्तान की जितनी भी आवाम इस वक्त आपके टीवी चैनल को देखती है, मैं कहता हूं कि जनहित की बात की जाए, जन सरोकार की बात की जाए, या तो आप ये बोल दो कि आज सुबह जो पाकिस्तान में भूकंप आया था उसके पीछे भी जो है भारत का हाथ है, मतलब बिल्कुल इस तरीके का क्या मसला। किसानों के मसले की आपने बात कही,
ये आप लोग करते हैं। एक मिनट सुनील, आप उलट बात कर रहे हैं। आप लोग करते हैं, आप लोग तो हमारे परिंदों को जासूस समझ लेते हैं, ये आप लोग करते हैं, हर बात आप पाकिस्तान पे उल्टा देते हैं।
ये आप क्या करते हो आप ओहो नहीं, पाकिस्तान के मैं पूरी आवाम को नहीं दोषी ठहराता। पहली बात, ये जो हुक्मरान है और ये जो मिस गाइड और मिसलीड जो कंफ्यूज एंड रूल की पॉलिटिक्स चल रही है पाकिस्तान में, और उसके साथ साथ जो आप जिसे गोदी मीडिया भारत को कहते हैं, तो पाकिस्तान क्या कर रहा है, किसके इशारों पे या मीडिया ऐसी बात कर रही है, बातें जो है भड़काऊ तरीके से ना की जाए।
<laughs>
आप एक चैनल के एंकर का भारतीय का नाम लेने वाले थे, आप लीजिए।
हम तो खुलकर तनकीद करते हैं। एक मिनट, एक मिनट, हम तो, हमारा मीडिया तो खुलकर तनकीद करता है, जो भी गवर्नमेंट होती है उस पर तनकीद की जाती है।
ये मीडिया का ये तरीका नहीं होता, मीडिया का ये तरीका नहीं होता। Fourth pillar of democracy Bharat में कहा जाता है।
आप लोग बीजेपी पे तनकीद करते हैं, आप लोग नरेंद्र मोदी के किरदार पे तनकीद करते हैं, नरेंद्र मोदी क्या कर रहा है, बीजेपी की क्या पॉलिसीज है, कश्मीर में क्या हो रहा है, आप लोग तनकीद करते हैं।
मुझे इस वक्त हमारे जो तत्कालीन, मैं
मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है, अभी जो किसान वहाँ एहतजाज करें, सिखों के साथ जो कर रहे हैं, आप लोग कौन बात करता है वहां पे?
अरे इमरान खान साहब क्या करते हैं, गोदी मीडिया की बात करते हो, वो चाइना की गोद में नहीं बैठते। किसानों की भारत की बात छोड़ो, पाकिस्तान में टमाटर खरीदने के हालात तो रहते नहीं है, आंकड़ों के हिसाब से बात की जाती है,
चाइना बड़ा चुभता है, चाइना की पाकिस्तान के साथ दोस्ती आपको बड़ी चुभती है। चले मैं समझती हूँ आप लोगों का दर्द, आप लोगों का दुख।
चुपती नहीं है, गोदी गोदी में जाके बैठा है।
कमर चीमा, ये मेरी बात, कमर मेरी बात सुने, ये चाइना का जब जिक्र करते हैं ना, ये बड़े चुपता है इनको चाइना का पाकिस्तान के साथ ताल्लुक।
और अभी तालिबान तालिबान उसमें झूला झुलाने की कोशिश की जाती है। मुझे सीधी सी बात यह है डॉक्टर फिजा, सीधी सी बात यह है कि हमारी जो पूर्व विदेश मंत्री थी तत्कालीन सुषमा स्वराज, उन्होंने एक बात कही थी, उनकी एक बात मुझे अभी याद आ रही है कि इधर उधर की बात ना कर, जरा ये बता कि खजाना लूटा क्यों।
<laughs> जी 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 सुनील जी, क्या
तो इमरान साहब से या तो जाके शरीफ साहब से पूछें कि खजाना लूटा क्यों, क्योंकि पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो जमीनी तौर पर हालात है, उन पे बात की जाए ना।
ये कहाँ से आ गई बात, ये कहाँ से आप बात ले आए, ये बात आपके जहन में कहाँ से इस टाइम पर आ गई?
इधर भारत में क्या कुछ चल रहा है, क्यों आप लोगों के पेट में गड़बड़ी हो रही है, क्यों आपको किसी मसले, आप जबरदस्ती किसी मसले में घुसने की कोशिश जो है वो।
कमर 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 कमर, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। कमर, आप सुनील की बातें सुन रहे हैं।
कमर चीमा जी ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कह दी, कह दिया कि शाहरुख खान का बेटा मुसलमान है इसलिए पकड़ा गया, शाहरुख खान का बेटा
ये नीरज जी
नीरज जी ये सिर्फ बातें करते हैं, अंदर है कुछ नहीं।
मुसलमान है इसलिए पकड़ा गया। सुन लीजिए, सुन लीजिए, शाहरुख खान का
जी
जी
बेटे के नाम आर्यन खान, और केवल what is
ji
हाँ
in Khan एक डायलॉग भी है। शाहरुख खान को जब इस देश ने इतना मोहब्बत और प्यार दिया, तब कमर चीमा को वो याद नहीं आया।
हम्म
वो 19 करोड़ मुसलमानों के हीरो नहीं हैं, वो 130 करोड़ भारतीय के हीरो हैं, ये ध्यान रखिए कमर चीमा जी।
हम्म हम्म
और आर्यन खान को जब गिरफ्तार किया गया तो आर्यन अकेला नहीं था, उसके साथ 8 लोगों को गिरफ्तार किया गया। अब तक 16 से ज्यादा लोग गिरफ्तार किए गए और उसमें से 90% से ज्यादा
हम्म।
देखिए ना, मेरी बात सुने, जो उनको आप बार बार अक्सर जिक्र करते हैं जी, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, ये जो मुसलमान अदाकार है उनको आप लोग बड़ा प्यार देते हैं।
हिंदू हैं। क्यों आप भूल गए इस बात को कि 90 मुसलमान, 90 हिंदू।
बेसिकली मजबूरी है आपकी, जाहिर बात है जब कोई फिल्म प्रोड्यूस करेगा, जो पैसा लगाएगा फिल्म पे, कमर आप इस बात से अग्री करेंगे, जो फनकार ज्यादा कमा कर
अच्छा, मजबूरी, अरे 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 आप मजबूरी है,
अरे
दिखाएगा, टैलेंट है
बिल्कुल
फिजा जी, आप
ना,
बिल्कुल, बंदूक के नोक पर
भारत आ जाइए, प्यार
टैलेंट में तो कोई मजहब नहीं है,
मजबूरी है।
मोहब्बत आपका उधर
किस बात की मजबूरी
टैलेंट है, अगर
शाहरुख का ही होगा,
है, किस बात?
टैलेंटेड है वहां पे मुसलमान अदाकार,
अपना वीजा लेके
अरे अमिताभ बच्चन भी
तो फिर वो प्रोड्यूसर
भारत आ जाइए।
इसी देश में है, अमिताभ बच्चन है।
की या जो बजट खर्च कर रहा है, वहां पे पैसा लगा रहा है, उसकी मजबूरी बन जाएगा ना शाहरुख खान या सलमान खान, इसमें कोई एहसान तो नहीं कर रहे आप,
अरे सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, अमिताभ बच्चन भी इस
इनको तो शुक्रिया अदा
वो तो
देश में है।
करना चाहिए, इनको शुक्रिया
मजबूरी है उनकी, क्योंकि कमा के देंगे ये अदाकार, इनके
ऑल टाइम
अदा करना चाहिए
नाम पे फिल्म बिकेगी।
फेवरेट अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, आप कैसे भूल जाते हैं?
कि मुसलमानों की वजह से इनकी बॉलीवुड चल रही है। ये बॉलीवुड मुसलमान एक्टर्स की वजह से चल रही है।
अच्छा वैसे माशाल्लाह आप नोट कीजिएगा कि जितने मुसलमान फनकार है ना वहां पे, टैलेंट सिर्फ उन्हीं में है
अगर सलीम खान अगर मूवीज
अरे तो
ज्यादा,
ना लिखता तो,
मुसलमान बाद में है भाई, पहले भारतीय हैं, they all are Indian first. आप क्यों भूल जाते हैं इस बात को?
और पहले मुसलमान है जनाब, वो पहले
वो पहले हिंदुस्तानी हैं, हिंदू
तो तभी भारत वाले उनके
मुसलमान है,
मुसलमान बाद में है।
साथ ये कर रहे हैं।
फिर वो कुछ और है जनाब, वो मुसलमान पहले है फिर कुछ और है।
यही तो अल्लामा इकबाल ने हमें समझाया है। आप इकबाल की बातों आपको नहीं समझ में आती।
यही तो सजा मिल रही है शाहरुख खान और उसकी फैमिली को। शाहरुख खान और उसके खानदान को सजा दी जा रही है कि तुमने जो
अरे इकबाल साहब ने लिखा था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, भूल गए
चले फिर एक बात
बिजनेस किया
आप?
ना, चले यहाँ मान लेते हैं आपकी बात, एक मिनट नीरज मेरी बात सुने, मान लेते हैं आपकी
यहाँ पे क्यों नाम कमाया।
जी
बात कि वो भारतीय हैं, चले उनको मुसलमान आप ना समझे, भारतीय तो समझ के उनको इज्जत दें, मुसलमान समझ के उनको दबाने की कोशिश आप लोग करते हैं, तो भारतीय तो समझे उनको।
तो भारतीय तो कह रहे हैं, वो मुसलमान बाद में, पहले भारतीय हैं। आप देखिए प्रोपेगेंडा की दुकान खोलिए, कमर चीमा जी को वहां पर दुकानदार के तौर पर बिठाइए, हमें आपत्ति नहीं है, लेकिन आप हमारे मुल्क को बदनाम मत कीजिए।
उनके ऊपर कौन सी उंगली उठाई? नहीं फिजा, आप देखिए बिल्कुल गलत बोल रही हैं। उनकी इज्जत पे कौन सी उंगली उठाई किसी ने?
आप प्रोपेगेंडा की दुकान खोलिए, कमर चीमा जी को वहां दुकानदार के।
नहीं, एक एग्जांपल तो नहीं कमर।
आप फिजा जी, आपकी इस प्रोग्राम्स को जितना हिंदुस्तान में देखा जाता है उतना पाकिस्तान में भी नहीं देखा जाता। ये हिंदुस्तान का प्यार है आपके लिए, इस बात को आप समझिए।
क्या क्या
आपके इस प्रोग्राम को जितना हिंदुस्तान में देखा जाता है उतना पाकिस्तान में भी नहीं देखा जाता।
नहीं, मैं समझ नहीं पाई, दोबारा बोलिएगा।
ये हिंदुस्तान का प्यार है आपके लिए, ये मोहब्बत होती है किसी एक देश से दूसरे देश की। आप कैसे किसी हिंदुस्तानी को कह रहे हैं हिंदू मुसलमान में बांट रहे हैं?
अच्छा नहीं तो फिर मोहब्बत तभी होगी ना जब आप अच्छी बात करेंगे। इसका मतलब वहाँ लोग मानते हैं, वहां पे इसका मतलब लोग मानते हैं कि मैं सही सवाल उठा रही हूँ, हम सही सवाल उठा रहे हैं।
हम तो कह रहे हैं फिजा जी, आपको कौन सी मोहब्बत की बात कर रहे हैं? हम तो कहते हैं कि वीजा लीजिए, लाहौर से बस आती है, उसमें बैठिए, भारत आ जाइए।
नहीं, आप, मैं तो कह रहा हूँ प्रोपेगेंडा, जब आप प्रोपेगेंडा फैलाएंगे तो लोग आपको गालियां देंगे। आप मोहब्बत चाहते हैं, गालियां चाहते हैं,
हम आपकी जो भी आपको सवाल है सबका जवाब देंगे। वास्तविक तौर पर बात कीजिए, घुमा फिरा के गोदी मीडिया वाला ये पाकिस्तान में चलता होगा, ये भारत में नहीं चलता। नरेंद्र मोदी जो है वो प्रधानमंत्री हैं और देश का जिस तरीके से वो बाहर के लोगों से मैते पंज
जी जी, ये नरेंद्र मोदी का गोदी मीडिया है। काश वो प्रधानमंत्री बन जाते ना आपके मुल्क के, बेड़ा गर्क करने चले हैं भारत का।
कोई बात नहीं। आप इमरान खान को कहिए वो सीखे थोड़ा सा नरेंद्र मोदी से, हमें
इमरान खान साहब जैसे जैसे नरवा नहीं, जैसे शरीफ साहब जिनकी
एंड में शायद मेरे ख्याल से कुछ
नहीं जरूरत।
शराफत देख देख के आज वो कहाँ जाके छिपे हैं।
चाय का वो कैफे खोलेंगे, उसमें एक्सपर्ट है वो।
सर शरीफ साहब की शराफत देख ली, अब इमरान खान साहब की देखिएगा।
जी जी जी, कमर कमर।
कि ये एक कातिल को
1 अरब नहीं,
150 अरब से ज्यादा तो आपको
वज़ीर आज़म बना लेते हैं,
130 अरब से ज्यादा,
पाकिस्तान को आर्थिक संकट
ये
130 करोड़
आया पड़ा है
एक ऐसे बंदे को वज़ीर आज़म बना सकते हैं।
से ज्यादा, 1 अरब नहीं 130 करोड़ से ज्यादा।
आप इमेजिन कर लें इस कौम की सोच, इस कौम की सोच देखें कैसी है कि इन्होंने एक बुचर ऑफ गुजरात को वज़ीर आज़म बना लिया।
ना। पाकिस्तान को 150 अरब करोड़ से ज्यादा तो आर्थिक संकट से जूझ रहा है, टमाटर इनको खाने को नहीं मिल रहे और बात कर रहे हैं औकात की।
डॉक्टर साहबा ये कौन लोग हैं? डॉक्टर साहबा इनका पता तो करें ये कौन लोग हैं जिन्होंने एक कातिल को, जो मुसलमानों का मर्डरर है, जो कसाब है, उसको वज़ीर आज़म
किसी मुल्क के प्रधानमंत्री को आप बोल रहे हैं, इमरान खान साहब की हम बात कर रहे हैं तो भी इज्जत दे रहे हैं, और आप औकात की बात कर रहे हैं।
कैसी भाषा का
बना लिया।
जाके
तो अब आप
इस्तेमाल करते हैं,
देखिए उनके साथ एयरपोर्ट पे क्या होता है।
इमेजिन कर लें कि इस नेशन की क्या सोच है।
कैसी भाषा का आप इस्तेमाल करते हैं?
कोई
जो सोच
इमरान खान साहब के साथ
मुश्किल नहीं है नेशन की सोच को
और जो जहनियत आप दिखा रहे हैं वो
एयरपोर्ट पे क्या हुआ?
समझने का, सिर्फ एक ही चीज है।
बताता है कि आपकी मानसिकता कैसी है।
और सौ बात की एक बात, नीम का पत्ता। fiza khan जिस तरीके से भारत पे आरोप लगाती है, कल्पना करो कि आप उस जगह वहाँ पे हो, उसके स्टूडियो में बैठे हो, तो आप क्या जवाब देते हैं? तो वो आपका जवाब comment बॉक्स में ज़रूर उतार दीजिए। आप एक विनती करूँ आपसे, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए, आपके भाई को हृदय से प्रसन्नता मिलेगी, प्रफुल्लित हो जाएगा मेरा मन।
कोई बात नहीं।
लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही देंगे। आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। आपका भाई मिलता है आपको अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।